भारतिय संस्कृति में यज्य, योग एवं मायूर्वेज जैसी अमूलने विद्याएं हैं, जिसका मूल है वेज, इतिहाज की ओर द्रिष्टी डालें, तो भगवान राम, भगवान प्रिष्ण से लेकर, राजा महराजाओं, ग्रामवासियों वो अरन्यवासी रिशियों की कुटियों तक, नित्य व नैमेतिक यद्यों का प्रशलन देखने को मिलता है। इताक्षयम जाती पुष्पम मदूसिदार्थ कावचा, गण दूप इतिक आख्यात, सर्व भूत रुजापह, अर्थात, पंच भुतात्म, पेंड एवं पंच भुतात्म के इस ब्रह्मांड में संतुलन स्थापित करने के लिए, किसे में प्रकार की विकृति हैं, रोग हैं, दोश हैं, असंतुलन हैं, उसको संतुलित करने के लिए, गण दूप में गायका घी, चावल, चमेली पोश्प, सहद, स्वेत स्वर्सो, एवं वच, इनको मिस्रित करके, हवन सामगरी बना करके, और उसकी जब हम हवी प्रदा करते हैं, और उससे उत्पन होने वाला जो धूम्र है, वह धूम्र सभी प्रकार के यातना दायक, पीडा दायक, रोगों को बहा ले जाता है, और पंच भुतात्मक इस पिंड में, और पंच भुतात्मक इस सारे ब्रह्मांड में संतुलन कायम करता है, तो आईए हम यज्य को अपनाएं. पुष्र दीवनस्पतियों से लेकर के समस्त प्रकार के यश्वरिय हमें पदान की, और इन यश्वरियों के बीच में हमें कैसे जीना है, इन यश्वरियों के बीच में हमें कैसे उत्थान करना है, इन यश्वरियों के हमें कैसे प्रयोग करना है, इन सारी बातों को हम तक पहुँचाने के लिए परमपिता परमात्मा ने हमें वेद रुपी अनमोल जयान पड़ाद की और उस वेद रुपी जयान का हम स्वाध्याई कर रहे थे, स्तवन कर रहे थे सत्संग कर रहे थे और हम कल विशेश रुप से देख रहे थे यज्य की महिवा जो वेदों में यज्य से सम्मंदित जयान विज्यान बताया उसके विशेश में कुछ चीजों का आप सब के सामने प्रकाश डाला था आज आप सब भी राजस्थानवासी भाई बेहनों का में हारदिक स्वागत करता हूं इस वैदिक संस्कृती रिशी संस्कृती भारदिय संस्कृती जिसको आप इस प्रशिक्षन शिवीर के माध्यम से अपने घर बेठे हुए आत्मसात कर रहे हैं यह हम सब लोगों का एक बहुत बड़ा सोभाग्य हैं परम्पुजय सरदे स्वामी जी महराज परम्पुजय सरदे आचायरे स्री के अनवरत तप पुरुशार्थ के परिणाम सरूप आज हम सब लोग इस वैदिक संस्कृती रिशी संस्कृती के साथ जूड़े हैं और हम सब लोगों को इस वैदिक संस्कृती रिशी संस्कृती को आत्मसात करने का अउसर मिला है मौका मिला है तो हम सब मिल करके इस वईदिक संस्कृति को स्वयम भी अपनाएं और औरों को भी अपनाने के लिए प्रेहिट करें संस्कृति समाज की जढ़ होती जैसे पेड की अपनी जढ़ होती पेड अपनी जड को छोड़ देता है तो समुल नश्ट हो जाता है, सूख जाता है ऐसे ही समाज जब अपनी संस्कृति को छोड़ देता है तो समुल नश्ट हो जाता है, सूख जाता है दुख को प्राप्त करता है हमारी संस्कृत है यज, हमारी संस्कृत है आईरवेद, हमारी संस्कृत है वेद उपनिश्य दर्शन से ले करके जो पावनी परंपरा जो ज्यान की रही है वहाँ जिसमें चतुर वर्णास्रम धर्व, पंच महा यज्य, सोला संसकार से ले करके विशेश रुप से परवो के साथ जोड़ करके हमारी संस्कृत है अनमोल है विशेश है जो हमारे तन, मन, बुद्धी, प्राण, परियाबरण से ले करके संपून अस्तित्व को शुद्ध, पवित्र, सुगंदित, सुव्यवस्थित, को एक्जिस्टेंस में रखने का काम कर संस्कृति इसलिए वेडिक संस्कृति अपने आप में विलक्षन संस्कृति है इसलिए परमपुज श्रदे स्वानमी जी माहराज बार बार केते हैं सह अस्तित्व, एकत्व और विश्वबंधुत्व की यह संस्कृति है को एक्जिस्टेंस, वननेस, ब्रधरवूर। कहने का अभिप्रा है कि यह जो वैदिक संस्कृति है, रिशी संस्कृति इतने विलक्षन संस्कृति है कि जो जीव मात्र का हित, समष्टिक का संतुलल, सब जीजों को ध्यान में रखते हुए जिसे मानव जीवन का उथा, जिसे कोई भी चीज हम बनाते हैं, तो उसकी करूल होते हैं, एक नियम होते हैं, उसके लिए बहुत सारा प्रोटोकल होता है ब्रह्म यज्य, जिसमें संधिया, उपासना, वेद, आदि, सत्य सास्तरों का स्वाध्या, सत्संग, और उसको जीवन में धारन करना यहा है ब्रह्म यज्य, इसी प्रकार देव यज्य, जिसको अगनिहोत्र कहते हैं, जो पंच भुतों को पोशित करने के लिए, देव ये शक्तियों को तरिप्त करने के लिए, प्रान और परियावरण को संतुलित करने के लिए, और रिनों से उरिन होने के लिए, विश्य इसी प्रकार से पित्री यज्य, माता, पिता, गुरुजन, आचारिय, आदी जिन्हों ने हमें सिंचा है, जिन्हों ने हमें बढ़ाया है, जिन्हों ने हमें खान, पान्च की व्यवस्थाओं से लेकर के जन्म देने से लेकर के जियान देने तक सब कुछ हमारे लिए किया है, इसे माता, पिता, गुरुजन, उनके प्रती करतज्य रहना, उनकी आज्या का पालन करना, उनको विशेश रुप से आधर देना, सत्कार यह पित्र यज्या, इसी प्रकार बलीव एश्वदेव यज्या, अर्थात, हमारे पांस जो कुछ भी एश्वरिया है, तन, मन, प्राण, परियावरन, हमारे पांस विलक्षन, बुद्धी है, वानी की सामर्थ, या जो भी हमारे पांस सामर्थ है, चाहिए वो धन की सामर् हो चाहिए, जो भी हमारे पांस minimum सामर्थ है अलग अलग प्रकार के बहुत सारे एश्वरिय होता उस समर्थ को हम सेवा में लगा है असहाई जीवों के लिए असहाई प्राणियों के लिए बली वैश्वदेव यजिया बली वैश्वदेव यजिया विश्शेश करके असहाय जीवों के ले किया ज़ता है इसी प्रकार से अतितिये यज्य अतितिये यज्य असमय में हमारे घर पे आये हुए व्यक्ष दि जो परोपकारी हो स्तदाचरन करने वाले हो समाज से हो जानी हो, यती हो, तपस भी हो उपकार करने वाले ऐसे विलक्षन व्यक्तित्व को अपने घर पे आने पर उसको आसर ही देना उनके खान, पान, सेवा, सुश्रुशा करना और उनके पांज ज्यान और अनुभव है उस ज्यान और अनुभव को आत्मसाथ करना अपने साथ जोड़ना यह है अतेथी यज्ज इस प्रकार से पंच महायज्जों की भारती या संस्कृती में एक विशेश परंपरा रही है इन पंच महायज्जों को करने से हमारा सामाजिक जीवन सूव्यवस्थित होता है हमारा पारिवारिक जीवन सूव्यवस्थित होता है हमारा प्रकृति के साथ जो संबंध है वो सुव्यवस्थ होता है जो हमारे कर्तविय होते हैं उनको हम निभाते हैं पंच महायज्य अर्थात हम अपने कर्तवियों से बंदते हैं अपने कर्तवियों का हम निर्वाहन करते हैं जिससे हम अपने जीवन में पुरुसार्थ चतुषे धर्म अर्थ काम मोक्षणा मारोग्य मुलमुतम रोगास तस्या भरतारस सेय सुधी की दस्या, जैसे आईरवेद में का धर्म अर्थ काम और मोक्ष की सिद्धी के लिए यह पंच महा यज्य हमारे लिए बहुत बहुत आवश्यक हो हमें इस पुरुसार्थ चतुष्टई के उन्नति और पुरुसार्थ चतुष्टई के पूर्थी के लिए पंच महा यज्य विशे शुरुप से कार्य करते हैं विशे शुरुप से हमें योगदान देते हैं, विशे शुरुप से हमें आगे बढ़ाते हैं पंच महायज्जी की यह पावनी पराम परारे इसी प्रकार से चतुर वरणास्रम धर्म सबसे पहला ब्रह्मचरिय आश्रम जिसमें हम ब्रह्मचरिय का पालन करते हैं हम उपनयन संसकार से लेकर के हम वेदारम संसकार से लेकर के जो अन्यस संसकार है नौब वह संसकार उस अवस्था में किया जाते हैं और ब्रह्मचरिय आवस्था में हम विशेश रूप से वेद, उपनिशा, दर्शन, आदी जो स्रेष्ठ ग्रंत हैं उन वेद और वेदादिश सास्तों का अधियन अधियापन करना ब्रह्मचरिय का जिसमें हम विशेश रूप से विद्या की उन्नती करते हैं हमारे मस्तिस का पोशन करते हैं अर्थात जो हमारी शक्ती है हमारे बल है उसको बढ़ाते हैं व्यायाम आदे करके सारीरिक बल बढ़ाते हैं सत्संग, स्वाध्याय, भजन आदे करके हम भावनात्मों बढ़ाते हैं इसी प्रकार से गुरु के सानिध्य में रह करके गुरु देश और गुरु शिक्साओं से आत्म बल बढ़ाते हैं विद्या ध्यन करके विद्या का बल बढ़ाते हैं बोधिक बल बढ़ाते हैं इस प्रकार से हम सभी प्रकार के बलो को गुरुकुल वास करते हुए ब्रह्मचरी अवस्था में रहते हुए हम विशेश रुप से सारी सक्तियों के सारे बलो को हम बढ़ाते इसको केते ब्रह्मचरी अवस्था ब्रह्मचरी अवस्था एक रूप से तप की अवस्था उस समय हम तप करते तप अर्थाज सक्तियों का संचय करते हैं हम वीरियवान बनते हैं ओज, तेज, उर्जा, सक्ति, सामर्थ से युक्त होते हैं वाने, विद्या, वाक कुसलता से लेकर के हर प्रकार की जो भी हमारे लिए अत्यंत आवश्यक सामर्थ होती है उस सामर्थ को हम विश्य शरुप से बढ़ाते हैं इसे प्रकार से दूसरा ग्रिहस आस्रम जब हम सबी सक्तियों से परिपूष्ट हो जाते हैं उसके बाद हम ग्रिहस्त काल में आते हैं तो पानी ग्रहन संसकार आदी जो संसकार होते हैं वो हमारे संसकार संपन होते हैं जिसको हम साधी विवाह आदी कहते हैं जब वह संसकार हमारे संपन होते हैं उसके बाद एक अलग कर्तव्यों के साथ हम जूड जाते हैं तब हमारे एक अलग उत्तरदाइत्व हो जाते हैं वह अलग कर्टविया वह जो अलग उत्तरदाइत्व है हमारे उन कर्टवियों का उन दाइत्वियों का हम निर्वाहन करते हैं और जो ब्रह्मचरिय अवस्था में ब्रह्मचरिय काल में जो हमने सक्तियों का संचय किया था उन सक्तियों का हम अब पराक्रम दिखाते हैं अर्थात उन सक्तियों का हम परियोग करते हुए संपूर्ण, परिवार, समाज, राष्ट्र को अब हम सुख और उन्नती की वर अग्रसर करते हैं उन शक्तियों का प्रियोग लेते हैं परिवार में परिवार की भी विर्दी समाज की भी और राष्टर की भी उन्नती प्रकृति का पोशन अर्थात उस समय करने का काल आ गया पहले हमने अध्यन किया अर्जन किया अब उन शक्तियों का प्रियोग लेकर के हम सुख, सांति, सम्रिधी और एश्वयों को बढ़ाने के लिए हम अपनी उर्जा को अपनी शक्ति को लगाते हैं संतती, उत्तम संतान को जहन्म देना से लेकर के हम आगे बढ़ते हैं दूसरे सोपान में और जब हमारे वह कर्तव्य यथा वीधी हम पूर्ण करते हैं हम वानपरस्त आश्रम में प्रवेश करते हैं अर्था जब हमारे बच्चे के बच्चों का जन्म हो जाता है उसके बाद हम वानपरस्त आश्रम की वोर हम जाते हैं वानपरस आस्रम अर्थात जो ग्रिहस्त कर्म हमारे थे उन कर्मों को छोड़ और एक स्टेप आगे हम बढ़ते हैं और उसमें पूरवकाल में वह घर से बाहर जो गुरुकुल हुआ करते थे उसकी सेवावों में अपना समय देते थे समाज की उन्नती में विशेश अपना समय लगा देते अर्थात वानपरस अवस्था वह अवस्था होती हैं जिसमें घर, परिवार, आदिस सम्मंधित जो सेवाय थी उससे मुक्त होकर के अब हम जो सामाजिक हमारे उत्तरदाइत्व हैं, राष्ट्रिय हमारे उत्तरदाइत्व हैं उन उत्तरदाइत्वों को विशेश करके निभाने के लिए और उन रिनों से उरिन होने के लिए हम अपना यूगदान देते सामाजिक सेवाओ को संपन करते हैं घर से निकल करके जंगल की ओर हम आगे बढ़ते हैं परिवार आदिसे जो अलग-लग संबंध होते हैं उनसंबंधों को हम छोड़ते हैं और केवल प्रभू से एष्षर की ओर संबंध विशेस्थापित करते हैं स्वाध्याय, सत्संग, उपासना, ध्यान, संध्या, भजन, सत्संग एक आध्यात्मिक ताकी ओर हमारी प्रवरित्ती वानप्रस आस्रम से विश्य शुरुप से शिरू होती वानप्रस आस्रम में हम विश्य शुरुप से साधना की ओर और सेवा की ओर अपना जुकाव होता है और उस प्रकार के हमारे कर्तव यह होता है साधना और सेवा करते हुए मन में वेराग्यका उद्भव होता है और धीरे धीरे साधना सेवा करते हुए चित्की सुद्धी होती है और उसके बाद हम पिच्चते साल के आसवास पहुंच जाते हैं उसके बाद का जो हमारा समय होता है उसको सन्यास काल गएते हैं अर था अब वान प्रस्ते हम सन्यास की और आगे प्रवरित्त होते हैं और सन्यास आसर में जाकर के हम सभी प्रकार के जो उत्तरदाइत्व हैं सावन उनसे मुक्तव करके विशेश करके खास करके इश्वर उपासना ध्यान, संध्या भजन, स्वाध्या और सेवा अधी अर्थात विशेश रूप से अध्यात्मिक हमारी उन्नति कैसे हो इसवर हमें अग्रसर करते हैं और सन्या सवस्था में हम परीव राज़क की तरह पहले तो हम अर्ण्या में जाकर के वानप्रस्ट में रहते थे हमारा खुद का सारी चीज होती है लेकि जब हम सन्या सवस्था में आते हैं तो उस समय जब हम सन्या सवस्था में आते हैं तो उस समय हम इन सार्जी युक अत्याग और विशिश करके हम परम पिता परमात्मा को ध्यान में रखते हुए, परम पिता परमात्मा की उपासना करते हुए, परम पिता परमात्मा को सर्वत्र दर्सन करते हुए, हम सब और विचरण करते सब और रोकार का, कल्यार का भाव प्रसरित करते हैं स्वाद्याय सत्संग के माद्यम से हम एक वहराग्य की उत्तम स्थिती तक हम पहुंचते हैं और जो सारी आशक्तिया होती हैं विश्यों के प्रति, उन आशक्तियों को हम त्यागते हैं और धीरे धिरे धर्म अर्थ कांग और मौक्ष की सिद्धी जो कही है धर्म पूरवक पहले हमें धर्म का अर्जन किया brahmachariya वस्था जो काल होता है उसमें वेद आदी सत्य सास्तों का अध्याण आदी करके और शक्ति का अर्जन करती हुए हमने धर्म क्या है उसको हमने जान फिर धर्म पूर्वक हमने ब्रह्म चर्य के बाद जब हम ग्रियस तवस्था में आते हैं तो ग्रियस तवस्था में हमने विशेश करके हमें ज्यान अर्जन जो किया था और जो उर्जाई अर्जन की थी उसको हमने विशेश रूप से क्रियान विद किया अर्थात जो पहले हमने ब्रह्म चरियकाल में धर्म का अर्जन कर उसी धर्म पुर्वक हमने अर्थ और काम की शिद्धी अर्थात अपनी इच्छाओं की सिद्धी करते हैं और सन्यास अवस्था में हम मोक्ष्टी और अग्रसर होते हैं अर्थात सभी प्रकार की जो आसक्तिया हैं उससे मुक्त होते हुए हम आगे विच्रन करते हैं और आगे हम बढ़ते हैं तो इस प्रकार से हमारे यह चार सोपान होते हैं इन चार सोपानों को यथा समय उसके जो कर्तविय है उसका पालन करने हुए हम अपने जीवन को आगे बढ़ा देए उसे के अंतरगत इन पंच महायज्यों का भी हमें पिशेश रूप से आचरन करना होता है और इन पंच महायज्यों को करते हुए इन चतरवणा आस्रम धर्म के करतवियों का पालन करते हुए और इसे के अंतरगत हमारे सोलह संस्कार आते हैं संस्कार उसको कहते हैं जो हमें संस्कृत करे हमारे तन हमारे मन हमारी बुद्धी इन सब को जो उन्नत बनाता है जो स्रेश्ट बनाता है उसको कहते हैं संस्कार संस्कार आप सब लोगों न हम बुवाई करते हैं जो क्रिशक है वह जब बुवाई करता है तो उससे पहले बीजों को संस्कृत करता है अर्थात वह जो बीज है उस बीज को संस्कृत जैसा करेंगे और बोएंगे तो जैसा संस्कार हमने उसमें डाल ले हैं उसमें उसी परकार के वह पोधे, उसमें परिणाम देने वाला सबको आज विदित हैं आज क्रिशिक शेत्र में बहुत बड़ी किरानती आई है हाइब्रिट बीज जिसको हम वह कहते हैं संकर बीज जिसको कहते हैं या और भी इस परकार कि जो विशेश जो हमारे सामने पद्धती या प्रकरी आई इसके माद्यम से जो हमारे सामने बाते आती है उससे हमें बहुत सहज सरल उदाहरन पूरवक्त हमें इसको समझ सकते हैं संस्कार अर्थात उसके अंदर अनू परवानू उसके DNA में चेंज करना जैसे आज कोई भी बीज फसल से पहले हम उसमें संसकार करते हैं और वो संसकार जब करते हैं और जो उस संसकार अरथात उसके DNA में कुछ चेंज कर देते हैं और जैसा चेंज करते हैं वैसा ही चेंज उसके पेड में या कोधों में उसके फलों में उसके रसों में और उसके स्वाद में, उसके गून धर्म में सब में वैसा चेंज दिखाए देता है वैसे ही यह मनुष्य भी एक इकाई है एक जीव है जब गर्भाधन संसकार होता है अर्थात बीजार ओपन हो रहा है तब से हमारे संसकार शिरू होते हैं और गर्भाधन अवस्था में तीन संसकार हमारे संपन होते हैं ब्रह्मचरी अवस्था में छे साथ संसकार हमारे संपन होते हैं और उसके बाल आगे आगे हमारे संसकार संपन होते जाते हैं मुंबई शहर में खाटकु पर स्नाथ पर मैं योग वर्क चलाती हूं कि हम पहले हवन करते हैं यज्य करते हैं और उसके बाद हम क्लास शुरुआते हैं तो यसे हमने यहां पर गेंसर जिसे जो पीडित हैं उन्हें हम पूरी तरह से फ्री रखा हैं तो वैसे ही सुनकर एक महिला हमारे यहां पर आई तो उसे ब्रेस्ट कैंसर अरुड हुआ था उंजी बहुत कमजोरी महसूस होती हैं तो इसके लिए मैं योग वग में आई हूं और उसके बाध में एक महने के बाद में उसे बापस पीछे तरफ पीच्चर तरफ पीच्च्ट की तरफ दर्द होने लगिया, हमने का किस्क्रूब कर लीजी पर चब ट्क्श्ब करणे ने गई तो डॉक्टर ने उसे कहा कि जो कैंसर आपको ब्रेस्ट में हुआ था वो पीछे आपकी मिरुदंड में फैल गया है आपकी पीट में पूरा फैल गया है तो अब आप तो एक मैने के ही मेमान है धिरे-धिरे आपका चलना फिरना बंद हो जाएगा अब पूरी तरह से बेड़ पे आजाएंगे तो बहुत सुबह डॉक्र साब उन्हें यज़ ठरेपी देते थे और उसके बाद में शाम के वक्त हम उनके घर में करते थे तो एक मेहना या 15-20 दिन हम उसका हाथ पकड़के इचा रहे थे तो एक मैने के बाद उसने कहा कि मैडम अब आपको आने की जरुवत नहीं है मैं अकेली जा स आज मैने तक वो लगा तर मेरा रूट जाती रही और शाम के वक्त हम उनके आपे सेवा देते रहे वह महिला बहुत इच्छी तरह से स्वस्त है और चल फिर रही है तो यानि दिखे डॉक्टर सब को यज़ देव ने पूरी तरह से फेल कर दिया तो यानि यज़ से हम ये बड़ी बिमारिय हम जो कहते हैं इसे भी कैंसर को कैंसर कर दिया है यजय भारती संस्कति का मूल है तो आईए हम संकल्प लें संसार के स्रेश्टमकर्म यज़ को अपनाएं पिंड और बंभांड में संतुलन कायम करने वाले यज़ को अपने जीवन का अभीन अंग बनाएं एवं प्रकृती मा की प्रति अपने रिणों को अदा करें। विश्व स्वास्ति का एक नारा, यज्य से होगा जग उजियारा। भारती सिंस्कृति की अमुल्य विरासत, यज्य की महिमा को जानने हेतू। वैदिक चैनल पर प्रति दिन प्राता एवं सायन साथे ग्यारा बजे। यज्य महिमा कारिटरम से जुड़ें। विशेश जानकारी हेतू संपर्थ करें। मोबाइल नौशुन्य छै आठ पांच छै पांच तीन शुन्य छे।